नमस्कार, मैं हूं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9NEWS। जब किसी नेता को आप नकारा कहने लगे, जब किसी नेता को आप निकम्मा कहने लगे, तो समझ में आता है कि आप उनको लेकर क्या फैसला लेने वाले हैं। ये समझ में आने लगता है कि दरअसल आप उसको पार्टी से निकालने वाले हैं। ये समझ में आने लगता है कि उनका पत्ता खेल करने वाले हैं। जी हाँ, आज हम बात कर रहे हैं राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के बारे में। उन्होंने सचिन पायलट पर जबरदस्त पलटवार किया। क्यों किया है पलटवार, क्यों कहा उनको निकम्मा नकारा, ये बहुत बड़ा सवाल है जिसका हिसाब सचिन अशोक गहलोत को देना पड़ेगा और उसका कितना बड़ा झटका लगेगा वो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले जो खबर है वो पहले आपको दर्शकों को बता दूं। गहलोत के आरोपों का आरोपों पर जो है पायलट का जबरदस्त जो है पलटवार आया है। कहा है मुझे वो पहले भी कह चुके हैं नकारा और निकम्मा। दरअसल मामला यह है कि सीएम अशोक गहलोत ने हालिया बयान के बारे में सचिन पायलट के बारे में तमाम चीजें कही थी। अब सवाल यह है, सचिन पायलट को लेकर प्रियंका गांधी तारीफ करती हैं, राहुल गांधी तारीफ करते हैं, sonia gandhi तारीफ करती हैं, और फिर अशोक गहलोत इनको नकारा निकम्मा कैसे कह सकते हैं? इसकी सबसे बड़ी वजह यही हो सकती है, एक कांग्रेस के हाई कमान का सबसे ज्यादा समर्थन और सहयोग मिलना सचिन पायलट को, सचिन पायलट की तारीफ करना, राहुल गांधी जिस तरह से तारीफ कर रहे थे, और अशोक गहलोत, उनको पता है कि राजस्थान के अगले चुनाव में कुछ न कुछ तो खेल होगा, उनका पत्ता भी कट सकता है, सीएम का चेहरा सचिन पायलट हो सकते हैं। यही वजह है कि आखिर दोनों के गुटों के बीच में नाराजगियां पहले भी थी, अब भी हैं और हो सकता है आगे भी रहेगी। इसका खामियाजा यही है कि अशोक गहलोत को ही भुगतना पड़ेगा, क्योंकि एक तो सचिन पायलट उभरते चेहरा है और कांग्रेस जो भी फैसला लेगी इनके फैसले में, इनके हक में ही लेगी। तो यही वजह है कि अशोक गहलोत तिलमिलाते नजर आ रहे हैं और यही वजह है कि वो कांग्रेस सचिन पायलट को इस तरीके का बयान देते आ रहे हैं जो पूरी तरीके से गलत है। देखना अब होगा कि सचिन पायलट जो है इन्होंने कहा है, अब अशोक गहलोत क्या कह रहे हैं, क्योंकि उन्होंने हल्के में लिया। यही एक नेता की, अच्छे नेता की पहचान है कि अपनों से क्या सिकवा गिला करना, क्या पलटवार वार करना, इसलिए जो हो गया सो हो गया। अब देखते हैं कि अशोक गहलोत अब इस पर क्या कहते हैं। चलिए आज के लिए इतना ही, बाकी खबरों के लिए देखते रहें SPN9NEWS। नमस्कार।